प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम पोइम पढ़ेंगे To the Cuckoo by William Wordsworth. To the Cuckoo. आपने सुना होगा कि कुक्कू एक बर्ड है, परिंदा, उड़ने वाला। इसकी जो हम इसको कोयल बोलते हैं, कुक्कू को हम कोयल बोलते हैं। कोयल जो होती है इसकी कूक बहुत ही निराली होती है। कोयल की कूक बहुत ही निराली होती है। In this poem William Wordsworth hears the sweet voice of cuckoo. He says that cuckoo जो होता है ये कुछ महीनों के लिए विंटर क्वार्टर में रहता है, कुछ महीनों के लिए फिर समर्स में बाहर निकल आता है। When the poet hears the voice of cuckoo, he feels very happy and says that it has recently come from its winter quarters. ये अपने विंटर क्वार्टर से बाहर निकल आया है। विंटर क्वार्टर्स, ये विंटर क्वार्टर्स से बाहर आया है। The sweet music of the bird fills the poet's heart. With joy, with happiness, poet's heart is filled by listening the voice of this cuckoo. He welcomes the birth. He welcomes the bird with many sweet names. ये जो कुक्कू की आवाज़ सुन के विलियम वर्ड्सवर्थ बहुत खुश होता है, पोइट बहुत खुश होता है, इसका दिल गूंज उठता है खुशी से और ये welcome करता है इस बर्ड को कि ये recently it has been come out from its winter quarters. खुशी से झूम उठता है। ये कई प्यारे प्यारे नामों से इसको कोयल को बुलाता है। किस किस नाम से बुलाता है, पहले हम पढ़ेंगे। क्या कहता है? O blithe newcomer I have heard.
The poet hears sweet sound of cuckoo. The bird has recently come from winter quarters. The poet calls it a happy newcomer. O blithe newcomer. O blithe newcomer means you are a happy newcomer. The bird's sweet warbling fills the poet with joy. I hear thee and rejoice. Poet says to the cuckoo that जब मैंने आपको सुना मैं बहुत खुश हुआ। That is why he calls the um, bird O blithe newcomer. यानी यानी क्या कहता है? ओ हैप्पी न्यू कमर, मेरा दिल गूंज उठा खुशी से आपको सुन के। फिर क्या कहता है? पहला कहता है ओ ब्लिथ, दूसरा कहता है O cuckoo, shall I call thee bird or but a wandering voice. ये कुकू से कहता है ओ कुकू, क्या मैं आपको बर्ड कहूँ और but a wandering voice. Wandering voice इसलिए कहता है क्योंकि उसकी आवाज़ पहले दाएँ आती है, फिर बाएँ से, आगे से, पीछे से, इसको पता नहीं चलता है ये आवाज़ कहाँ से आती है, वहाँ ही मैं जाऊँ। अगर दाएँ जाता है तो लगता है बाएँ से आई, इसलिए उसको ये कहता है O or but a wandering voice. या तो क्या मैं ये बर्ड से ही क्वेश्चन करता है ओ कुकू, फिर क्वेश्चन करता है shall I call thee bird, क्या मैं आपको बर्ड कहूँ, or but a wandering voice, या तो मैं क्या आपको वॉन्डरिंग वॉइस गूंजती हुई आवाज़ कहूँ। While I am lying on the grass, फिर मैं मुझे जब ये आवाज़, poet says that I am in search of this bird, the bird remains, remains visible to the poet, the bird remains visible to the poet. इसको लगता है ये कहीं पे होगा, but its sweet voice can be heard from different places. इसकी आवाज़ हर जगह आती है। The poet wonders if he should call the cuckoo a bird or a wandering voice. अब पोइट बेचारा हैरान है, क्या मैं इसको बर्ड कहूँ या वॉन्डरिंग वॉइस। फिर ये क्या कहता है, while I am lying on the grass thy two-fold shout hear. The poet wonders if he should call the cuckoo a bird or wandering voice. Then he lies on the grass. वो सोता है, फिर लेटता है ग्रास पे। The two-fold voice of the bird comes to him sometimes from far off and sometimes very near. It seems to pass from hill to hill.
Poet says to the poet, क्या मैं आपको, मैं फिर से रिपीट करती हूँ, पोइट कहता है बर्ड को, क्या मैं आपको happy new year, sorry, happy newcomer कहूँ? जो मैं आपकी आवाज़ सुन रहा हूँ मेरा दिल खुशी से गूंज उठता है, या मैं आपको कुकू कहूँ? Shall I thee, shall I call thee bird, क्या मैं आपको बर्ड कहूँ? और बट ए वॉन्डरिंग वॉइस, या तो मैं आपको वॉन्डरिंग वॉइस कहूँ। फिर जब पोइट को लगता है कि मैं यहाँ पे लेटूं तब मुझे पता चलेगा ये आवाज़ कहाँ से आती है। जिस तरह हम कहते हैं ना कश्मीरी में, इस रोज़ जागी ये आवाज़ कपर यिवान, वैसे ही। From hill to hill it seems to pass at once far off and near. या तो ये कभी दूर से लगती है आवाज़ या तो नियर लगती है। कभी thy two fold shout, shout means चिल्लाना, जैसे ये वॉइस कभी दुगना हो जाती है, इतना ये वॉइस, ये कुक्कू की आवाज़ मेरे कानों में आ जाती है। That means poet जो है ये अपना बचपना याद करता है, जब ये छोटा था तब ये वॉइस सुनता था, फिर ये ऐसी हरकतें करता था। First stanza is sufficient for today. Thank you very much.